नमस्कार दोस्तों, रतन टाटा की श्रद्धांजलि हर कोई अर्पित कर रहा है, क्योंकि पूरा देश रतन टाटा को मानता था, क्योंकि रतन टाटा भी पूरे देश को अपना परिवार का सदस्य मानते थे। यूं तो कहे तो छियासठ परसेंट जो उनकी आय होती थी वह पूरे भारत के लिए, अपने भारतवासियों के लिए, भारत के परिवारों के लिए शेयर कर देते थे। दरअसल अगर आप देखेंगे तो रतन टाटा की आपकी रसोईया में वह हर सामान दिख जाएगा, आपको एरोप्लेन में जाएंगे तो वह भी दिख जाएंगे, जमीन पे घूमेंगे वहां भी दिख जाएंगे, यानी हर जगह रतन टाटा ग्रुप्स की सामानें या उद्योग आपको देखने को मिल जाएगा। आप भी किसी न किसी चीज को रतन टाटा के चीजों को उपयोग करते होंगे, चाहे वो किसी भी तरह का हो। दरअसल आज बात करेंगे रतन टाटा के अनसुनी अनकही कहानियों को लेकर, जिसमें कहा जाता है कि आखिर रतन टाटा ने शादी क्यों नहीं की। सबसे बड़ा सवाल यही होता है कि इतने बड़े सुखी और संपन्न व्यक्ति आखिर शादी क्यों नहीं किए। कहा तो यह भी जाता है कि रतन टाटा को चार-चार बार अफेयर्स हुए, लेकिन अंततः शादी तक जाते-जाते वो सारे अफेयर्स टूट जाते थे। ऐसा क्या था? तो चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं रतन टाटा की विदेशी महिलाओं के साथ अफेयर्स की अनसुनी कहानियां। रतन टाटा, उनकी उम्र लगभग उस समय नौजवान का था। तब रतन टाटा लॉस एंजल में एक महिला को प्रेम करते हैं। प्रेम धीरे-धीरे आगे की ओर बढ़ता है। रतन टाटा भी चाहते हैं कि वो प्रेम बहुत आगे बढ़े और धीरे-धीरे करके उन दोनों के बीच प्रेम जो है वो रिलेशनशिप में बदल जाती है। धीरे-धीरे रिलेशनशिप में बदलने के बाद जब रतन टाटा चाहते हैं कि अब हमें शादी कर लेनी चाहिए, तो अचानक उनकी दादी का फोन आता है और कहा जाता है कि दादी की तबीयत बहुत ही इमरजेंसी हो चुकी है, यानी खराब हो चुकी है, जिसके कारण रतन टाटा अपने परिवारों से बेहद प्यार करते थे और अपनी गर्लफ्रेंड को छोड़कर रतन टाटा सीधे लॉस एंजल से भारत के लिए प्रस्थान कर जाते हैं। भारत आते ही उनकी दादी की तबीयत जो है वो बिल्कुल खराब हो चुकी थी और दादी को सबसे कहे तो प्यारा में थी, प्यारा में थे, इसीलिए दादी को वो छोड़ना नहीं चाहते थे और रतन टाटा दादी के चरणों में बैठकर दादी का आशीर्वाद ले रहे थे। उधर गर्लफ्रेंड की बात करें तो वो उधर रह गई विदेश में और ये चले आए इंडिया में। उसी दरमियान उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन की लड़ाई हो गई, यानी युद्ध हुआ। युद्ध के कारण जो ऐसा हुआ कि वो लड़की जो गर्लफ्रेंड थी रतन टाटा की, वह चीन की थी। अब उनके माँ-बाप या पिता ने उन्हें इजाजत नहीं दिया कि तुम किसी भारतीय से शादी करो। मामला यहीं अटक गया और यहीं अटकने के कारण ये हुआ कि उस लड़की की उस गार्जियंस या कहे पेरेंट्स उसे अलग जगह शादी करवा दिए और रतन टाटा की अंततः यह शादी टूट गई।
ये थी पहली। फिर उसके बाद रतन टाटा की दूसरी अफेयर चली एक बॉलीवुड हीरोइन के साथ। उनके साथ भी अफेयर्स बहुत काफ़ी चला। लड़की का तो बहुत ज़्यादा मन था, जो कि बॉलीवुड एक्ट्रेस थी, उनकी बहुत ज़्यादा मन था, लेकिन रतन टाटा धीरे धीरे पीछे हटते गए और वह भी शादी नहीं हो पाई, कुछ कमियां देखी गई जिसके कारण टूट गई। फिलहाल अगर बात करें तो रतन टाटा की श्रद्धांजलि लोग दे रहे हैं, आप भी दे सकते हैं। बहुत ही प्रबुद्ध और दृष्टिकोण वाले व्यक्ति रतन टाटा ने भारत को एक नई ऊंचाइयों पर ले जाने में अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है। जब उनकी एक तस्वीर वायरल हुई थी जिसपे वो फर्श पर बैठकर मुस्कुरा रहे थे, तभी सभी लोगों ने कहा कि आज भी रतन टाटा के पास क्या नहीं है। रतन टाटा के पास क्या नहीं है? धन है, दौलत है, हर वो सुख पा सकते हैं, लेकिन रतन टाटा फर्श पर बैठकर ये दिखा दिए कि वाकई में वह जमीन से आज भी जुड़े हैं और जमीन से जुड़े रहेंगे। इसीलिए तो देश हमेशा उनको सलाम करता है। दो दिन पहले ही रतन टाटा की अस्पताल में आरसीयू आईसीयू में भर्ती कराया गया था। तभी देश ने नमन करना और माँ दुर्गा से भी प्रार्थना किया कि रतन टाटा को ठीक किया जाए, क्योंकि देशवासी चाहते हैं रतन टाटा लगातार हमारे देश के लिए सेवा करते रहे और वह अमर रहे। लेकिन आज आखिरी सांस जो है रतन टाटा ने ली और पूरे देश को नम आंख करके चले गए। फिलहाल फिर भी रतन टाटा अमर रहेंगे और सबके दिलों में बसेंगे। सभी भारतीय उन्हें हमेशा याद करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। आप देख रहे थे desi news bihar. अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा, अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।